यदि आप किसी भी लड़का लड़की को अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं, किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, तो आप एक लहसुन का कली लेकर के और एक छोटा सा सुई लेकर के इस vashikaran टोटका को कर दीजिएगा। फिर चमत्कार देखिएगा, रात में सोते समय करना है, सुबह से ही वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, सुबह से ही वो आपको प्यार करने लगेगी, आपके प्यार में तड़पने लगेगी। मेरे प्यार पर भक्तों, रात को सोते समय लहसुन का एक कली लेना है, एक छोटा सा सुई लेना है, इस vashikaran टोटका को कर देना है अपने प्यार के नाम से, उस स्त्री के नाम से जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। फिर चमत्कार देखिएगा कि सुबह होते होते वह स्त्री आपसे प्यार करने लगेगी और आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर देगी। यह इतना शक्तिशाली आजमाया हुआ vashikaran टोटका है कि एक बार के करने से ही वह स्त्री आपके प्यार में इतना बेचैन हो जाएगी कि वो खुद ब खुद आपके पास फोन करेगी, आपसे बातें करेगी और एक मिनट भी आपके बगैर नहीं रह पाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, प्यार रूठ गया है, बात नहीं करता है, नफरत करता है, छोड़ दिया है, love में चाहे समस्या जो भी हो, सिर्फ एक बार आप लहसुन का कली लेकर के, आप एक सुई लेकर के इस vashikaran टोटका को कर दीजिए रात को सोते समय। फिर चमत्कार देखिएगा कि सुबह से ही वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, चाहे वह पुरुष हो या स्त्री हो, पल भर में आपका दीवाना हो जाएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, प्रेमी प्रेमिका में जब प्यार बढ़ाने की बात आती है या वैवाहिक जीवन को खुशहाल बनाने की बात आती है तो vashikaran विद्या का प्रयोग किया जाता है। और ये जो vashikaran टोटका है बहुत ही चमत्कारी है, यह सिद्ध किया गया है, आजमाया हुआ है। इस vashikaran टोटका से अब तक की लाखों लोगों का काम हो चुका है। मैंने भी इस vashikaran टोटका का प्रयोग कई बार किया है, बहुत ही तेजी में असर दिखाता है। करने में बहुत आसान है, बिना मंत्र के करना है। कैसे करना है कि आपका प्यार आपसे बात करने लगे, खुद ब खुद आकर आपसे बात करे, आपके लिए टर्पे। आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। आप लहसुन का कली लेकर के सबसे पहले इसमें से तीन लहसुन का दाना निकाल लीजिएगा। ये हो गया एक, ये हो गया, ध्यान से देखिएगा, ये हो गया दो और ये हो गया तीन। इसमें से लहसुन का तीन दाना आपको निकालना है, बाकी का काम नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है ना। और इसी लहसुन के तीन दाने से देखिएगा, आप जिसको भी वश में करना चाहते हैं वो आपके वश में हो जाएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, जिस भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, रात को कीजिएगा, वो स्त्री सुबह होते होते आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। जिस भी पुरुष को दीवाना बनाना चाहते हैं वो आपका दीवाना हो जाएगा। ये जो vashikaran टोटका है इतना शक्तिशाली है कि एक बार vashikaran हो जाएगा तो कोई भी इसका असर कम नहीं कर सकता है, vashikaran को कोई भी हटा नहीं सकता है, आपके प्यार से आपको कोई भी अलग नहीं कर सकता है और आपका प्यार हमेशा आपके साथ रहेगा। कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे ध्यान से देखिएगा, इस लहसुन के दाने के ऊपर आपको क्या लिखना है, सह। सह। एक लहसुन के दाने के ऊपर आपको सह लिखना है। दूसरे के ऊपर में आपको उस स्त्री का नाम लिखना है जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, उस स्त्री का नाम लिखना है, ठीक है ना। और तीसरा जो लहसुन का दाना है इस पे आप अपना नाम लिखिएगा। क्या लिखिएगा, आप अपना नाम लिखिएगा। कोई भी लहसुन का एक दाना पे आप अपना नाम लिखिए, ठीक है ना। और कोई भी लहसुन के एक दाना पे आप उस स्त्री का नाम लिखें जिसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, और कोई भी एक लहसुन के दाने के ऊपर में सह लिख देना है। अब करना क्या है रात को सोते समय कि वो स्त्री सुबह से ही आपके प्यार में दीवानी हो जाए, आइए बताते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, तीनों लहसुन के दाने को एक साथ में आपको गांथ करके इस प्रकार से रख लेना है, जैसे कि हम गांथ रहे हैं। ध्यान से देखिएगा मेरे प्यारे प्रभक्तों, ये बहुत ही चमत्कारी vashikaran टोटका है। एक बार के करने से ही आपका प्यार आपको मिल जाएगा, आपका प्यार आपको चाहने लगेगा, आपका प्यार आपके बगैर नहीं रह पाएगा। मेरे प्यार प्रभक्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आसान सा vashikaran टोटका खोजते हैं कि घर बैठे बैठे ही हमारा प्यार हमको मिल जाए, तो उन लोगों के लिए बहुत ही शक्तिशाली आसान सा vashikaran टोटका है। घर बैठे ही करना है, रात को करना है, सुबह से ही चमत्कार देखिएगा कि वो स्त्री आपके बगैर नहीं रह पाएगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। जैसे ही आप सुई में आप इस तीनों लहसुन के दाने को इस प्रकार से गांथ दीजिएगा, उस समय उस स्त्री का ग्यारह बार नाम लेकर के इस पर फूंक लगा दीजिएगा। ग्यारह बार उस स्त्री का नाम लेकर जैसे ही फूंक लगा दीजिएगा, आप सह बोलिएगा, उसके बाद में अपना नाम बोलिएगा, ग्यारह बार इस पर फूंक लगा दीजिएगा। उसके बाद में इसको करना क्या है ध्यान से देखिएगा, इसको उसी समय आप अपने सोने वाले तकिए के नीचे इसको रख करके सो जाइएगा। क्या कीजिएगा, इसको सोने वाले तकिए के नीचे रख करके सो जाइएगा और चमत्कार देखिएगा। जैसे ही सुबह जगिएगा, आप इस, इस लहसुन के दाने को इस सुई सहित लेकर के आप किसी भी नीम के या इमली के पेड़ के जड़ के नीचे मिट्टी को कोन करके दबा दीजिएगा। उस समय आप उस स्त्री का सात बार नाम ले, अपना सात बार नाम ले और वहाँ से घर वापस आ जाए, पीछे मुड़कर नहीं देखिएगा। फिर चमत्कार देखिएगा कि उसी दिन से वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो गई है, वो आपको चाहने लगी है, वो आपके बगैर नहीं रह पाएगी, वो खुद आपसे कांटेक्ट करेगी, आपसे मिलना चाहेगी, आपसे बात करने लगेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, यह आजमाया हुआ vashikaran टोटका है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।